Hi everyone, welcome back to my channel Life with Akanksha. So today's recipe as you have seen in thumbnail is about pulao. तो आज का रेसिपी मेरी मॉम बनाने वाली है। मैं चॉप करके उनको दे दूँगी और सारे प्रोसेस आपको दिखाऊँगी। तो यहाँ पर मैं टू कप ऑफ़ राइस ली हूँ और इसको सोक कर लेंगे। ये प्लेन नॉर्मल राइस जो होता है हमारा, वो राइस ही ले रहे हैं। तब इस तरह मैं पील करके इसको अच्छे से चॉप कर लूँगी एंड उसके बाद मैं आपको मिलती हूँ। So guys I have chopped everything. So यहाँ पर मैं ली हूँ स्टार अनाइस, फिर लौंग वगैरह सब कुछ, और यहाँ पर बीन्स थोड़ा सा थोड़ा सा बीट, देन प्याज, चिलीज एंड कैरेट, टोमेटो और फूल गोभी ली हूँ, तेज पत्ता ली हूँ और अदरक लहसुन पेस्ट भी ये इसमें यूज़ होगा। तो अदरक लहसुन पेस्ट एंड ये रहा घी। तो इतना इंग्रेडिएंट्स लगता है pulao के लिए और बहुत टेस्टी बनता है गाइस। और अभी तो विंटर्स भी आ गया है, तो आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। तो अभी हम यहाँ पर घी डालेंगे, फिर उसके बाद थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लेंगे हम अच्छे से। इसको गर्म होने के बाद हम यहाँ पर अनियंस वगैरह ऐड करेंगे। तो यहाँ पर पहले मॉम जीरा डाली, फिर उसके बाद जितने भी स्टार अनाइस, लौंग वगैरह, दालचीनी, ये सब डाल देंगे हम। इसका क्वांटिटी थोड़ा कम ही डालिएगा, नहीं तो मुंह में आता है ना, अच्छा नहीं लगेगा। फिर ये तेज पत्ता गया, फिर यहाँ पर चिलीज़ एंड अनियंस डाल के इसको अच्छे से अभी हम स्टर करेंगे। मेरा जो रेसिपी है ना गाइस, वो थोड़ा अलग है, मेरी मॉम थोड़ा अलग से बनाती है ये जो pulao. तो आप अच्छे से इसको स्टर कर लीजिएगा। फिर धीरे धीरे हम vegetables को ऐड करेंगे। मैं जो मैं भी जिस टाइप का pulao बनाती हूँ, vegbiryani बनाती हूँ, मैं उसको भी आपके साथ शेयर करूँगी। तो अभी हम यहाँ पर vegetables डाल रहे हैं, फिर उसको डालने के बाद चलाते रहना है, नहीं तो ये जल जाता है ना। तो वीट का टेस्ट भी अच्छा रहता है और हेल्थ के लिए भी अच्छा रहता है, और इसका कलर भी आ जाता है pulao में। You no need to add colour in it. So इस तरह इसको स्टर करना है। देन कैरेट को ऐड कर लेना है। फिर इसके बाद जिंजर गार्लिक पेस्ट ऊपर से डाल रही हूँ मम। मैं क्या करती हूँ ना, मैं पहले डालती हूँ, पर सबका टेक्निक अलग अलग रहता है। तो आप लोग सोच रहे होंगे स्मेल आएगा, नहीं स्मेल नहीं आएगा, क्योंकि आपको अच्छे से स्टर करना है, पकने पकेगा भी ना, इसीलिए ये इसका स्मेल चला जाएगा। और ये रहा सॉल्ट। तो जिंजर गार्लिक पेस्ट डालने से तो टेस्ट ही चेंज कर लेता है। एंड थोड़ा सा हल्दी डाली है मॉम।
आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सच्ची में बोल रही हूँ, बहुत टेस्टी लगता है और गरम गरम खाने से और अच्छा लगता है। ठंडा होने से थोड़ा सा टेस्ट चेंज हो जाता है ना, एंड विंटर्स में ठंडा खाना किसको पसंद है, सो गरम गरम ही एंजॉय कीजिएगा। फिर ये रहा गोभी, तो अभी गोभी भी ऐड कर चुके हैं। अभी इसको अच्छे से स्टर करके पकाएंगे हम और टमाटोज़ भी अभी हम ऐड कर, करेंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। Then we will be adding the rice. So मैं कैसे मेजरमेंट करती हूँ and my mom, like if you are taking 1 cup of rice then you have to add 1 and half cup of water. तो आप जितने कप लिए उसके according you should do the measurement. कोई कोई 2 कप भी करते हैं, पर मुझे लगता है 2 कप ज़्यादा होता है, वो गीला हो जाता है। 1 एंड हाफ कप अच्छे से खिला खिला बनता है और आप सोक करते हो ना उसके वजह से भी अच्छे से चावल खिला खिला बनता है। अगर गीला हो जाएगा ना, मॉइस्चर ज़्यादा हो जाने से टेस्ट नहीं रहता। ये थोड़ा सा होममेड गरम मसाला, you can also add biryani powder, biryani masala, but हम लोग नहीं ऐड करते हैं। थोड़ा सा गरम मसाला में भी टेस्ट अच्छा आ जाता है। तो इसको भी चावल को मिला के अच्छे से फ्राई करना है, उसके बाद ही you have to add the water. तो अभी आप ऐड, हम ऐड कर चुके हैं वाटर, फिर इसको सीटी लगाएंगे। तो डिपेंडिंग अपॉन your cooker, ये हमारा कुकर थोड़ा पुराना है तो हम 2 से 3 सीटी लगाएंगे। अगर आपका कुकर अच्छा वाला कुकर है then you can, um, go for 1 और 2 सीटी। फिर और एक चीज़, आप सीटी खुद से नहीं निकालना है जब तक वो अपने आप सारे ही वेपर ना जाए तब तक नहीं निकालना है। अभी चला गया है सारा वेपर, फिर हम निकाले। देख रहे हैं ना कितना अच्छा दिख रहा है, पूरा खिला खिला गरम गरम। अभी तो मज़ा आने वाला है आज। तो आप देख सकते हो उसका वेपर के वजह से थोड़ा सा कैमरा में क्लियर नहीं आ रहा है। तो अभी यहाँ पर ऊपर से भी मैं थोड़ा सा घी ऐड करूँगी। हाँ, और हाँ, आप चाहो तो आप ड्राई फ्रूट्स भी आप डाल सकते हो, उसमें भी टेस्ट अलग रहता है। ड्राई फ्रूट बिरयानी भी अच्छा रहता है। आप क्या टेस्ट की हो क्या कभी, बताना कमेंट में मुझे। तो अभी इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सो आप देख रहे हो कितना अच्छा खिला खिला बना है, टेस्ट भी बढ़िया रहेगा guys. So do try this recipe. और ये ज़्यादा टाइम टेकिंग भी नहीं होता है, जल्दी बन जाता है। You can also give, uh, tiffin for your childrens. कोई अगर गेस्ट आ गए तो जल्दी जल्दी बनाना है तो you can go for this recipe, जल्दी ही बन जाएगा, झटपट वाला रेसिपी है ये।
सो गाइस मैं ये रेसिपी आगे से ही शूट कर चुकी थी, बट मैं भूल गई थी कि ये रेसिपी मैं शूट की हूँ। आई होप मेरे मॉम का ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आया होगा, ये instant pulao with normal rice. You can also use biryani rice also. आप देख रहे हो कितना अच्छा दिख रहा है, कलरफुल भी दिख रहा है, टेस्ट में भी बढ़िया आता है। तो इसको मैं का सो आज pulao के साथ काजू करी भी है। तो आज का दिन तो बहुत बढ़िया <laughs> रहेगा कि कितना डिलीशियस खाना है आज का। So I hope you all like my videos. If you like my videos then do like, share and subscribe to my channel.